नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं गुजरात के मेहसाणा में। आइए जानते हैं किस प्रकार से डेयरी फार्मिंग होती है, क्या खिलाया जाता है और किस प्रकार से मिल्क का प्रोडक्शन होता है। दोस्तों डेयरी फार्म आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन इस डेयरी फार्म में आप लगभग 250 से 300 बफेलो और काऊ यहाँ पर रखी गई है और मिल्क का प्रोडक्शन पर डे का 1000 लीटर यहाँ पर प्रोडक्शन होता है। तो आइए जानते हैं किस रेट में यहाँ पर बेचते हैं और कितने लेबर रखी गई है, कितना कॉस्ट आता है और कौन सी ब्रीड रखी गई है। आज हमारे साथ सर हैं। हम लगभग दोस्तों ये गुजरात का दूसरी बार डेयरी फार्म कवर कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ का मैनेजमेंट, यहाँ की ब्रीड, यहाँ की फीडिंग और यहाँ का जो पूरा सिस्टम है वो बहुत अच्छा लगा हमें, इसीलिए दोबारा हम एक बार फिर यहाँ कवर करने के लिए आए हैं। तो आज हमारे साथ सर हैं। नमस्कार सर, क्या नाम है अपना,
मेरा नाम चौधरी मावजी भी सिंह भी चौधरी है।
क्या एड्रेस है यहाँ का?
जगूदन गोगा फार्म सोंगलपुर रोड।
अच्छा, कितना पुराना फार्म है ये?
ये छः साल का पुराना है।
अच्छा, शुरुआत में कितने पशु थे यहाँ पर?
हाँ। शुरुआत में बीस से चालू हुआ था तभी बीस से चालू हुआ।
20 से चालू हुआ था।
आज तक अढ़ाई सौ हो गई है।
अच्छा, ये बताएं कि बफेलो गाय कितनी है और भैंस कितनी है यहाँ पर?
गाय तैंतीस है और दो सौ एक सौ तिरपन भैंस है और पचपन पाडिया है।
हाँ, भैंसें हैं। अच्छा, आपने खुद की ब्रीड तैयार की है?
हाँ। हाँ खुद की ब्रीड तैयार हुई है।
हाँ, ये बताएं सर कि अभी जैसा कि इतनी बफेलो और गाय हैं तो कितना मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है पर डे का यहाँ?
एक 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 हज़ार लीटर का होता है गाय भैंस का दोनों का।
गाय भैंस का 1000 लीटर का होता है।
ये एक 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 एक, एक हज़ार का।
क्या रेट में जाता है ये?
एक गाय का भैंसा दोनों मिलकर पैंतालीस रुपये आसपास जाता है।
आसपास जाता है। क्या फैट आ जाता है?
फैट सात के आसपास गाय का साढ़े तीन चार के बीच में रहता है।
अच्छा, भैंस में कौन सी ब्रीड, कौन सी नस्ल रखी है यहाँ पर?
भैंस में हम रखते हैं महसानी भी रखता है बनी की भी रखता है चुमाड़ की भी रखता है बाबर की भी रखता है सब औलाद रखता हूँ।
अच्छा, और गाय में
गाय में हम सब एच एफ जर्सी रखता हूँ।
एच एफ जर्सी रखते हैं।
हाँ।
अच्छा, ये बताएं कि आपके पास भैंस में सबसे अच्छा रिजल्ट किसका, कौन सी भैंस का, बफेलो का है, मुर्रा या बनी या जाफराबादी?
नहीं हमको तो महसानी के रिजल्ट अच्छा लगता है बन्नी का।
बन्नी का। अच्छा, जैसा आपने बताया 1000 लीटर पर डे का प्रोडक्शन है और 45 रुपये के रेट में जाता है, तो महीने की अगर बिल की बात करें या रोज़ की बात करें तो रोज़ का दूध कितने का सेल हो जाता है?
हाँ। रोज़ का दूध हमारे पैंतालीस पचास हज़ार के आसपास होता है।
अच्छा, और महीने का
महीने का हमको बारह तेरह लाख बनता है।
12-13 लाख बनता है।
बनता
और अगर साल की बात करें तो
साल बाद बड़े करोड़ डेढ़ करोड़ के बीच में बनता है बीच में रहता है।
1.5 करोड़ के बीच में बनता है। ये जैसे आपने बताया कि मंथली 12-13 लाख का आपका दूध का प्रोडक्शन होता है, इसमें आपका सूखा चारा, हरा चारा, लेबर की कॉस्ट, पशुओं का खर्चा, मेडिसिन, दवाइयाँ, फार्म का मैनेजमेंट, अगर हम बचत की बात करें, अर्निंग की बात करें तो कितना परसेंट आपको मुनाफा होता है और कितना सारे खर्चे कट काटने के बाद आपको मिलता है
हमें पूरा माल का खर्चा निकालता है तो हमको दूध का भाव फिर पच्चीस लाख की नफा मुनाफा होता है पूरे साल का पच्चीस।
पूरे साल का? अच्छा, जैसे 12-13 लाख का आपका दूध जाता है, उसमें से महीने का खर्चा कितना हो जाता है?
महीने में खर्चा होता है हमारे छः सात छः साढ़े छः लाख रुपया हमारे दान में होता है और सूखे घास में होता है और फिर उस लेबर चार्ज लगता है दवाई लगता है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, कितनी लेबर काम करती हैं इतने बड़े फार्म को मैनेज करने के लिए?
तो लेबर काम करते हैं मेरे पास पंद्रह कुटुंब में तीस पैंतीस में यहाँ आदमी काम करते हैं।
तीस पैंतीस लेबर काम करती है।
हाँ।
कहाँ की लेबर है, यहाँ की लोकल या बाहर की है?
नहीं, सब गुजरात के हैं, लेकिन बनासकांठा की ज़्यादा है ज़्यादा है।
बनासकांठे के ज़्यादा हैं। प्रॉपर काम करती है, सर्विस करती है यहाँ पर?
पूरा सर्विस डालती है।
अच्छा, यहाँ पर आपका जो मिल्किंग होता है, दूध निकालते हैं, वो मशीनों से होता है या हाथों से?
नहीं, हाथों से निकालते हैं, मशीन से नहीं निकालता। मशीन है ना, मशीन है मेरे पास, पर निकालता नहीं हूँ।
मशीन से नहीं निकालते हैं। अच्छा, अभी आप इनको सूखे चारे में क्या दे रहे हैं?
सूखे चारे में खारिया देता हूँ, गेहूँ का भूसा देता हूँ <coughs> और लीला घास देता हूँ,
अच्छा, और दानों में, खलियों में?
खलियों में सागरदान देता हूँ, चूनी बेड़ा देता हूँ, मकई बेड़ा देता हूँ और पापड़ी देता हूँ कपास की।
जी। अच्छा, अभी आपके पास सबसे ज़्यादा हाई मिलकर बफेलो जिसका रिकॉर्ड आपको याद हो कि इतना यहाँ तक दूध दिया है हमारी भैंसों ने,
हाँ, बारह तेरह लीटर तक गया है टाइम का, एक टाइम का बनी बफेलो से।
एक टाइम का बनी बफेलो से। अच्छा, हाँ, ये बताएं हरे चारे में क्या दे रहे हैं आप?
हरे चारे में हम लीला घास देता है, जुआर, हाइब्रिड जुआर,
ज्वार। अच्छा, नेपियर भी देते हैं? अच्छा जी, ये बताएं कि जैसे आप इतना पुराना डेयरी फार्म है और इतना बड़ा डेयरी फार्म है, यहाँ पर किसी प्रकार की कोई समस्या जैसे थनैला हुआ, मिस्टाइटिस हुआ, मिल्क फीवर हुआ, भैंसों में रिपीटिंग या जैसे भैंसें कंसीव नहीं होती है, तो इस प्रकार की कोई गंभीर समस्या जिसको आपको सामना करना पड़ा हो?
क्लासिक जुआर देता है। हाँ, कोई कभी कभी गंभीर समस्या बनती है, लेकिन उसकी दवाई करते हैं हम।
अच्छा।
दो पाड़ा हम रखते हैं, पाड़े से उसको उसे कंसीव करा होता है।
अच्छा, उसी से कंसीव कराते हैं। अच्छा, आ, ये बताएं कि आपके पास जैसे हमने एच एफ गाय भी देखी है, गायों का क्या रिकॉर्ड है आपके पास दूध का?
दूध का गाय का रिकॉर्ड होता है बारह तेरह पंद्रह लीटर तक टाइम का, टाइम का।
पंद्रह लीटर तक टाइम का। और कहाँ की है ये?
ये सब हमारी एच एफ गाय है, एच एफ गाय सब है।
एच एफ गाय है। आपने गायों की ब्रीड तैयार की है?
गाय की ब्रीड किया है।
अच्छा, आपके पास ये बताएं कि अभी आपने कितनी बफेलो की बच्चियां तैयार करी है जो प्रेग्नेंट है अभी?
अभी तो सत्रह भैंस की बच्चे प्रेगनेंट है बच्चों, और बारह तेरह गाय की प्रेगनेंट है, गाय की है।
अच्छा, बारह तेरह गाय की। अच्छा, ये जो आपका फार्म बना है कितनी जगह में बना है, यहाँ और वहाँ वाला?
वो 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 दो बीघा में वो इधर है और चार बीघा तीन बीघा उधर है, पाँच बीघा पाँच पाँच सात बीघा में दूध सब करते हैं।
बीघा की बात करें ज़मीन की तो। हाँ, मतलब टोटल पाँच छः पाँच छः बीघा में बना हुआ है। ये दूध आप कहाँ सेल करते हैं?
पूना से दूध मंडली में करते हैं, सोसाइटी में।
अच्छा, यहाँ की गुजरात सरकार कोई आपको अनुदान या फिर इसमें जो बोनस मिलता है?
नहीं, कोई भाव बाजार नहीं, संघ देता है और इनाम में एक गाय दी है, पहला नंबर आया है मेरा,
अच्छा,
अवार्ड मिला है।
जिला में अवार्ड मिला तो मैं तो अवार्ड मिला, फर्स्ट नंबर अपना है और एक चौधरी की गाय मिली है।
मेहसाणा जिले में अवार्ड मिला। हाँ जी, ओहो, बहुत बढ़िया। देखा दोस्तों किस प्रकार से मेहसाणा जिले का फर्स्ट डेयरी फार्म है जिसने यहाँ अवार्ड संस्था की तरफ से प्राप्त किया है। आ, ये बताएं कि इस फार्म को आगे कितना ले जाना चाहते हैं या क्या-क्या इसमें चेंजेस करना चाह रहे हैं आप, अगली प्लानिंग क्या है आपकी?
हमारी अग्नि प्लानिंग है कि एक तालाब बनाने का है, भैंस को स्नान स्विमिंग पूल बनाने का और एक बड़ा वाड़ा बनाने का, भैंस खुली का करने की, खुला झाड़ बना के, न कोई कोई नहीं।
स्विमिंग पूल। अच्छा। अच्छा, उसको खुला छोड़ दें ताकि स्ट्रेस ना हो, टेंशन।
शाम दो टाइम धोने के लिए अंदर लाने की, फिर खुले में रखने की है।
अच्छा, आप जहाँ से बफेलो यहाँ परचेस करते हैं तो यहाँ के जो ब्रोकर होते हैं, यहाँ के दलाल होते हैं, बराबर सही माल देते हैं?
हाँ, माल तो अपने देख के लेना पड़ता है, अपनी परख होनी चाहिए, दूसरे की भरोसे मत बढ़ा नहीं करने, धुलाई करके धुलाई करके दूध दूध माप के लाने की।
अपनी परख होनी चाहिए। अच्छा, किसी पे भरोसा नहीं कर सकते। अच्छा।
हाँ,
अच्छा, कि यहाँ कितना टाइम दूध दोना है उसका?
दो टाइम चेक करना दूध लेने का।
दो टाइम चेक करना है, उसके बाद दूध लेना है, ऐसा रूल है यहाँ पर, उसके बाद ही लेते हैं।
हाँ, रूल है, एक ही लेते हैं।
हाँ दोस्तों, देखा आपने किस प्रकार से एक युवा साथी हमारे जब चलाते हैं तो डेयरी फार्म को मैनेज नहीं कर पाते हैं, लेकिन आप देख रहे हैं दादा की उम्र, क्या उम्र होगी आपकी?
मेरी उम्र तो बहत्तर साल हो गई।
बहत्तर साल की उम्र में भी डेयरी फार्म का और इतना बड़ा डेयरी फार्म का संचालन कर रहे हैं। आ, ये बताएं कि यदि हमारे भारत के, मध्य प्रदेश के, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र और उत्तराखंड के, अगर भारत के कहीं के भी युवा डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं तो शुरुआत में कितने पशुओं से करें और किन-किन बातों का ध्यान रखें, डेयरी फार्मिंग करें या ना करें, प्रॉफिट का बिजनेस है या लॉस का है, आपका अनुभव क्या बोलता है?
अब मेरा अनुभव एक ही है, उसमें मेहनत पौकती है। बीस बीस गाय का बीस भैंस से धंधा शुरू करने का है, मुनाफा जम बढ़े इधर माल बढ़ाने का, धीरे धीरे बढ़ा गया, तब उसमें सब माहिती अपने को मिलती है, कितना खर्च पड़ता है, कितना मुनाफा रहता है, क्या उसमें कमाई है, क्या उसमें तकलीफ आती है, सब मालूम छोटा कम जानवर से पड़ती है।
ठीक है जी, धीरे धीरे बढ़ाने जी। जी,
फिर बढ़ेगा तब आपकी बुद्धि भी बढ़ेगी इसके साथ साथ, आपका भी दिमाग चलेगा, चलेगा, आ, आ जाएगा।
धीरे धीरे आपका दिमाग चलेगा और मैनेजमेंट आपको आ जाएगा।
धंधा धंधे को सिखाता है।
अच्छा दोस्तों, देखा आपने गुजरात में किस प्रकार से डेयरी फार्मिंग की जाती है, आपने वीडियो के माध्यम से देखा। आ, आपने समय निकाला और हमारे चैनल पर आए, उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका।
तुम भी इधर आए इसलिए मेरा भी धन्यवाद है आपका।